अपने चारो और खड़े तिलिस्मी स्पायरा कबीले के बुजुर्ग को नजर अंदाज करते हुए विद्युत की नजर थोड़ी दूर धुंदलाती जगह पर थी, जिसके साथ ही विद्युत ने नाराजगी से नाज को शक्तियों की मदद से भीमा और मलिका की और भेजने क कोशिश की ही थी, कि तभी अचानक दो नश्वर के बुजुर्ग अपनी जगह से पलक जपकते ही गायब होए हुए, अगले ही पागल विद्युत के समाने नजर आए, दोनों के शरीर से लाल रंग की शक्तियां नजर आने लगी, जिसे देखकर दोनों नश्वर रंग के बुजुर्ग खौफनाक तरीके से हस रहे थे, बही दूसरी और जैसे ही विद्युत ने दोनों बुजुरों को अपने रास्ते के बीच आते देखा, तो विद्युत ने भरी आवाज के कहा तुहें, क्या लगता है कि तुम मुझे अपनी शक्तियों से नाज को ले जाने स रोक पाओगे, ऐसा कहते हुए विद्युत के चेहरे के भाव भयानक होंगे, उसके शारीर से धेर सारी आत्मिय शक्ति निकल कर चारों फैलने नहीं, ये लहर इतनी तेज और भयानक थी, दोनों बुजुर्गों को अपने सीने एक तेज जटका लगा, और उनके मुझ से धेर सारा खून निकलता, है लिकिन विद्युत इतने पर भी रुका नहीं, उसने तुर्बत अपने हाथों से सील तै करने लगा, लजिस के साथ ही उसके हाथों में चमकती हुई शक्तियां इक्स्टा होने लगी, जो देखते ही देखते एक आंधे चांद में बदलने लग थी, कि तभी विद्युत के कानों में एक खरास भरी आवाज सुनाई दी, विद्युत, मुझे उमीद है कि तुम मुकाबले के दूसरी भाग में पहुँच पाओगे, ऐसा कहते हुए एक हसी भरी आवाज विद्युत का मजाक बनाने लगी, ये आवाज किसी और की नहीं, बलकि दानव कबीले के चून डियाच की थी, जिसकी नजर विद्युत के हाथों में तयार होती शक्तियों थी, विद्युत की क्रास भरी आवाज सुनकर, विद्युत ने उसके जाते देख कर चून देच में वादा करता, हुँ आज के तेरी इस घटिया हरकत के लिए तु माकती हस्क्रियों से तेज रफतार में आगे दोनों नश्वर रैंक के बुजुर्गों पर बेरहमी से हमला कर दिया, जिसके साथ एक चांदी के रंग की शक्तियों की, की आंधे चांद जैसी चीज उसके हाथ से निकल कर समाने खड़े दो नो बुजुर्ग से टकराई, ज इसके साथ एक जोरदार धमा का हुआ, ये सब इतना तेज हुआ कि दोनों को कुछ समझ ही नहीं आया, दोनों ने हडबडाते हुए अपने चारों शक्तियों के परदे को तैयार की किया, लेकिन उस हमले की रफतार इतनी तेज थी, उन्हें बचने के लिए वक्त ही नहीं म पर हुई और उसकी आँखें खुली की खुली रहे गई, क्योंकि विधुत की मुन स्ट्राइक परपल शक्तियों की दीवार को तोड़ कर कर निकल गई थी, जिसके कारण उस दीवार में बहुत बड़े छेद नजर आने लगे थे, लेकिन तभी विधुत ने अपनी आत्म मालिका के जहरे पर खौफ नजर आने लगा, उसके कानों में परपल कोहरे से आती चिंचिंग की आवाज बढ़ती जा रही थी, जिसके चलते मालिका ने खौफ से चिलाते हुए कहा, मेरी मदद करो बही दूसरी और, लेकिन तभी अचानक मालिका को महसूस हुआ कि उसके बोलते ही उसका शरीर उसकी जगह पर जम गया था, जिससे देख भीमा ने आगे बढ़ते हुए नाज की मदद करने की कोशिश की, लेकिन तभी अचानक एक और परपल परचाई ने उसका रास्ता रोकते हुए शैतानी मुस्कुराहट के साथ कहा, इंसानी लड़के भीमा तुम फस चुके होत भी अचानक विधुद सामने चार परचाई उसके सामने आई जिसने उसके सीने पपर हमला किया, लेकिन उससे पहले वो हमला भीमा के सीने से टकरा था कि तभी विधुद ने तुरंट अपनी खूनी कोहरा तकनीक का इस्तेमाल कर आस-ास-पास के इलाक बही दूसरी और जैसे तिलिस्मी स्पायरा ने आसपास फैले उस कोहरे को भीमा के शरीर में जाते देखा तो उसने भयानक आवाज में कहा। बही दूसरी और भीमा की अपना मजाक उड़ाते देख तिलिस्मी स्पैरा ने इनसानी रूप बदलते हुए कहा तुम तुम्हें क्या लगता है कि मुझे हराना इतना आसान है। ऐसा कहते हुए परपल शक्तियों से घिरे तिलिस्मी जानवर ने अपने खून को शक्तियों के साथ मिलाते हुए कहा। तुम लोगों को क्या लगता है कि मैं अखेला हूँ। ऐसा कहते हुए भीमा के चहरे पर शैतानी मुस्कुराहट थी। क्योंकि उसका काम सिर्फ विधुत को थोड़ा सा वक्त देना था जो वो कर चुका था। लेकिन अधीरा ने इतना कहा था कि तभी अचानक एक असमान में बिजली की गरजन सुनाई दी। जिसके साथ असमान से एक बिजली का अजगर सीधा आकर अधीरा से टकराया जिसके साथ एक जोरदार धमाका हुआ और हवा में कुछ देर पहले मौजूद बधीरा उड़ता हुआ जमीन पर जाकर टकराया और उसके मुह से एक दरदनाक चीख सुनाई उस हमले से अधीरा क वो चोट तो नहीं आई लेकिन बिजली अजगर से ठकराने से अधीरा की सील कमजोर पड़ गई थी। अगर तुमने ये हमला जान बूच कर किया तो समलों की में तुम्हें से जाने नहीं दूँगा। और अधीरा ने इतना ही कहा था कि तभी अचानक उसके कानों में एक गंभीर आवास सुनाई। दियाठ पड़ाव की महाशक्तियां लगता स्पाइरा कबीला इतना भी ताकतवर नहीं है। पिर छोड़ो देखो मुझे स्पाइरा से कोई लेना देना नहीं है। मुझे पौाइजन सीड हासिल करना तो वो में हासिल कर चुका हूँ। अगर तुम मुझे सीड लेकर जाने देते तो ये मुकाबला यही खत्म हो सकता है। लेकिन विधुत के सामने आते हुए बुजर्ग मोदक ने हसते हुए जोर जोर से हसने लगा। खड़ी जखमी नाज जो कि परपल शक्तियों के जकड से आजाद हो चुकी थी। अपनी शक्तियों को बाहर निकलाते हुए नारालगी जगी से दस तिलिस्मी जानवरों को देखने। क्या नाज सच में ठीक हो चुकी थी। क्या विध्युत अकेला एक साथ सब का सामना कर पाएगा। आखिर क्यों चून डाच विधुत से मुकाबला नहीं कर रहा था। थोड़ी दूरी पर मौजूद नाज ने जैसे ही परपल शक्तियों से घिरे तिलिस्मी जानवरों को विधुत पर एक साथ हमला करते देखा तो उसके माथे पर परेशानी नजर आने लगी। नाज ने अपने सफेद पड़े चेहरे पर नाराजगी के साथ शक्तियों का बाहर निकालते हुए विधुत की और बढ़ना शुरू ही किया था। कि एक परपल शक्तियों की दीवार को देख नाज के माथे पर परेशानी नजर अनार लगी। जिसके साथ ही नाज ने उस शक्तियों के परदे पर जोरदार हमला किया। नाज के हमला करते ही नाज के शरीर से शक्तियों की काली लहर निकली जो तेज रफ्तार में एक काले बड़े साप में बदल कर परपल परदे से टकराई। एक जोर धमाके के साथ नाज के हमले ने सभी का ध्यान उस और खींच लिया। जिसे देख कर तिलिस्मी स्पाइरा कबीले के चहरे पर हलकी नाराजगी नजर आने लगी। इसलिए तेरी शक्तियां कितनी भी ताकतवर है तो अब इस परदे को कभी नहीं तोड़ सकती और अब तुम सब मरोगे। इस लड़के के साथ ऐसा कहते हुए उस बुजुर्ग की नजर विधुत की ओर हुई जो नाराजगी के साथ सिकुड गई थी और उनके शरीर से शक्तियों की दस पर छाई निकली। जो गहरे परपल रंग थी जिसके साथ ही चिंची की आवाज उस कोहरे से भरे इलाके में गूंजने लगी। बही दूसरी ओर लेकिन तभी एक भयानक आवाज सुनाई दी क्या बकबास है तुम लोगों की ये तिलिस्मी स्पाइरा सील तुम्हें क्या लगता है कि तुम मूली सील से रोक सकते हो। ऐसा कहते हुए विधुत ने अपनी आँखें बंद की ओर उसके चेहरे पर शैतानी मुस्कुराहट नजर आने लगी। जिसे देखकर तिलिस्मी स्पाइरा कबीले के बुजुर्ग ने विध्युत की ओर देखते हुए कहा तुम बुढ़ा का द भेर सारी शक्तियों को बाहर निकाला, जो करीब एक-एक समुंदर की लहर की तरह थी। और विधुत के शरीर से निकलती हुई आस पास फेले परपल कोहरे की चादर से टकराई, जिसके साथ एक जोरदार धमाका हुआ और शक्तियों के परदे में एक में तेज जटका लग और शक्तियों की लहर उन कोहरे के परदों की शक्तियों को तोड़ते हुए जाकर चारों खड़े आठों बुजुर्गों से टकराई, जिसके साथ वो शक्तियों का परदे दरारों से घिर गए, लेकिन अगले ही पल वो परदे शक्तियों से फिर से भर गई जिससे देखकर विद्युत हैरान था बही दूसरी और विद्युत के माथे पर परेशानी देख कैमिस्ट बुजुर्ग भामा ने ही मन अपने सामने बैठे बुजुर्गों की ओर देखते हुए मन ही मन कहा विद्युत की आत्मिय शक्तियां कमजोर है वो इस परदे को तोड़ नहीं पाएगा मुकाबले के खत्म होने का समय नजदिक है अगर विद्युत ने जल्दी ही कुछ नहीं किया तो उसके लिए मुकाबले में जगह बनाए रेहना मुश्किल हो जाएगा ऐसा कहते हुए केमिस्ट बुजुर्ग भामा के चहरे पर हल्की परेशानी नज़र आने लगी थी बही दूसरी और विद्युत के चहरे पर तो मुस्कुराहट थी जिसे देख कर रखवाला टोली के बुजुर्ग ने मन ही मुस्कुराते हुए कहा लड़के विद्युत तेरा खेल खत्म हुआ तिलिस्मी स्पाइरा सील को तोड़ना इतना आसान नहीं है लेकिन तभी उनकी नजर विद्युत के चारो ओर दिखती पर छाई पर नजर पड़ी अचानक विद्युत की आँखों में बैंगनी चमक नजर आने लगी और उसके माथे पर के नीला निशान नजर आने लगा जिसके साथ वो निशान दो अलग-अलग शक्तियों से ढग गया था असल में विद्युत जानता था कि अगर तिलिस्मी स्पायरा कबीले को पता चला कि विद्युत परपल आत्मिय उर्जा के विक्षणारियम पोईसन सीड के साथ उसके पूरे पेड की शक्तियों को सोक लिया है जिसे फिर से तैयार होने में नाजने कितना वक्त लगेगा तो विद्युत वो विद्युत को आसानी से जाने नहीं देगे इसलिए विधुत के माथे पर परेशानी थी कि तब ही उसके कानों में तिलिस्मी मधु की आवाज सुनाई दी और उसने गंभीर आवाज में कहा विधुत अगर तुम्हें मुकाबले आगे के पड़ाव में जाना है तो तुम्हें मेरी मदद की जरूरत होगी फिलहाल तुम परपल आत्मिय शक्ति का इस्तेमाल नहीं कर सकते है और अगर तुम उस आत्मिय उर्जा का इस्तेमाल नहीं करोगे तो तुम इस सील को सिर्फ तब ही तोड़ सकते हो जब तुम्हारे पास कोई ताकतवर सील हो या कोई बहुत ताकतवर हमला ऐसा कहते हुए तिलिस्मी मधु के चहरे पर शातिर मुस्कुराहट थी जिसे देखकर विध्युत ने गंभीर आवाज में कहा क्या तुम्हें सच में लगता कि मैं इस परदे को नहीं तोड़ सकता वो भी तुम्हारी मदद के बिना ऐसा कहते हुए विध्युत ने अपने शरीर से धेर आत्मीय शक्ति को बाहर निकाला और उसके आसपास दुंधलाट नजर आने लगी जिसे के साथ विध्युत ने नाराजगी के साथ चारो और दिखती शक्तियों के तिलिस्मी जानवर की और देखते हुए कहा मैं भी देखता हुँ कि तुम कब तक मुझे रोकते हो ऐसा कहते हुए विध्युत ने खूनी समुंदर और खूनी कोहरा तक्नीक का इस्तमाल किया जिसके साथ हुए उसके हाथों में बेशुमार शक्तियां एक कठी होने लगी जिसके साथ ही विध्युत ने मुस्कुराहट के साथ कहा अपने हाथ की सील बदली और अचानक उसके शरीर से धेर सारी लाल शक्तियां निकली जिसे देख कर तिलिस्मी स्पाइरा कबीले के बुजुर्ग मोदक ने विधुत का मजाक उड़ते हुए कहा लड़के तु कितनी भी कोशिश करने इस स्पाइरा सील को कभी नहीं तोड़ पाएगा ऐसा कहेते हुए बुजुर्ग मोदक के चहरे पर नाराजगी के भाव थे लेकिन तभी विधुत ने अपने हाथ में मौजूद सील अजीव और गरीब अंदाज में बदलने लगी और विधुत ने भारी आवाज में कहा फ्लिंग स्टार सीलोर विधुत के इतना कहते ही उसके आसपास की शक्तियां कापने लगी जिसके साथ उसके हात में सेके भायानक शक्ति की लहर निकली और उसके सामने मौजूद परदे से टकराईजिस के साथ वो परदा तूटकर बिखार गया बही दूसरी और उस शक्तियों कर परदे के तूटते ही आसपास तिलिस्मी स्पाइरा कबीले के बुजुर्ग अधीरा ने मोदक की ओर बढ़ते हुए कहा बुजुर्ग, मोदक, वो लड़का तुम्हारे पीछे है, उसके हमले से बचो बही दूसरी और बुजुर्ग, अधीरा की बात सुनते ही बुजुर्ग मोदक का चेहरा सफेद पड़ गया लिकिन इससे पहले की वो अपनी जगह से हिलते भीउने विधुत की आवाज सुनाई दी क्या हुआ बुजुर्ग, मोदक मरने से डर लगता है चिंता मत करो, क्योंकि आज का हिसाब सिर्फ दर्द के बदले दर्द है ऐसा कहते हुए विधुत ने उनकी पीट पर हाथ रखते हैं कहा भस्मसील तकनीक और विधुत ने इतना कहा था कि उसके हाथ से एक लाल रंगी शक्तियों की लहर निकली जिसके साथ ही उसके मुह से दर्द भरी चीख सुनाई दी तो क्या विधुत निकल पाएगा तिलिस्मी स्पाइरा कबीले के आठों बुजुर्गों से जैसे ही विधुत ने शक्तियों की धुंदलाहट का फायदा उठा कर अपनी भस्मा सील की शक्तियों से स्पाइरा कबीले के बुजुर्ग मोदक के पीठ पर हमला किया तो भस्मा सील की भयानक शक्तियों से बुजुर्ग मोदक को एक बेहत भयानक शक्तियों का दबाव अपनी पीठ पर महसूस हुआ जिसके साथ वो पलक जपकते ही एक पचास फुट के तिलिस्मी जानवर के असली रूप में आ गया जो एक आठ पैर वाला था और उसकी आठ आखें और उसके शरीर पर मौजूद मैटल से सख्त काले वालो थे बुजूर्ग मोदक जानते थे कि विधुत का हमला कितना खतरनाक है और इंसानी रूप में अगर वो उस हमले को अपने शरीर पर लेते तो शायद गंभीर रूप से जख्मी हो जाते लेकिन बुजुर्ग मोदक नहीं जानते थे कि विधुत का इरादा उन्हें तो जान से मारने का था वही दूसरी ओर थोड़ी दूरी पर खड़े बाकी साथों बुजुर्ग तो समझ ही नहीं पा रहे थे उनके सामने मौजूद लड़के की शक्तियां अचानक इतनी ज्यादा कैसे बढ़ सकती है साथ ही बो विधुत की रफ्तार तक महसूस नहीं पा रहे थे उन्हें सिर्फ हमला करते शक्तियों से भरी हथेली और धुंदला पढ़ता शरीर नजर आ रहा था जिसे देख कर स्पाइरा कबीले के बुजुर्गों की नाराजगी और बेरहमी बढ़ती ही जा रही थी अंदर ही अंदर उन्होंने गुस्सा आ रहा था कि उन्हें अपना वो खुद बुजुर्ग होकर जवान पीड़ी के एक लड़के को हरा नहीं पा रहे थे तब ही बुजुर्ग अधीरा ने हलकी परिशानी के साथ कहा कुछ तो अजीव है इसकी शक्तियां और इसकी आत्मी और उर्जा में महसूस नहीं कपा रहा जबकि कुछ देर पहले में इसकी शक्तियों को अच्छे से महसूस कर पा रहा था जो की नश्वर रैंक के पहले पढ़ाव पर थी लेकिन अचानक इसकी शक्तियां इतनी बढ़ चुकी है कि मुझे खुद भी घबराहट महसूस हो रही है बुजर्गों जरा संभल रहना इस लड़के के पास खास तक्नीक के साथ उनके इस्तेमाल की समझ बहुत अच्छी है हमें जल्द से जल्द इस लड़के मुकाबले में हरा कर जखमी करना होगा अगर लीडर और बाकी बुजर्ग मेंबर को पता चला कि कुछ जवान पीड़ी के लड़कों ने हम सभी की ऐसी हालत कर दी तो हम सभी को शर्मिंदा होना होगा और स्पाइरा कबीला का नाम बदनाम हो जाएगा हर कोई इस बात पर हमारे कबीले का मजाग बनाएगा मिलकर अपनी शक्तियों को बाहर निकाल कर सील तयार करनी शुरू की वो सभी जानते थे कि अकेले-अकेले विधुत यानि मेग राज से मुकाबला उनकी जान खतरे में डाल सकता था बही दूसरी और जैसे ही शक्तियों की लहर विधुत के हाथ से बुजुर्ग मोदक के पीट से टकराई उस से पहले ही वो तिलिस्मी जानवर रूप में बदल गए थे लेकिन विधुत ने भस्मा सील की शक्तियों को वड़ा दिया था जिसके साथ एक वार फिर बुजुर्ग मोदक किसी बड़े काले गोले की तरह जाकर जमीन पर मौजूद पहाडी से टकराए उनके टकराने की रफतार इतनी तेज थी कि पूरे पहाडी पर बहुत तेज धम्म की आवाज सुनाई दी जिसके साथ शक्तियों की कहर से आपास की जगहत धुन्दलाने लगी वही दूसरी और उस हमले को देख सायरा ने हैरानी के साथ कहा क्या ये इस लड़के की असली शक्तियां है? अगर ऐसा है तो विद्युत और चुंड की शक्तियों में ज्यादा फर्क नहीं है सायरा को यकीन नहीं हो रहा था कि विद्युत इतना ताकतवर है वो विद्युत को जब भी ओ पहले से अधिक ताकतवर इंसान के साथ मुकाबला करते देखती थी विद्युत बड़े ही आसानी से बच कर निकलने में काम्याब हो जाता था लेकिन इस वार कुछ और था क्योंकि इस वार सायरा महसूस कर पा रही थी कि विद्युत बहुत ज्यादा नाराज है और सायरा समझ गई थी कि उसकी नाराजगी की वजह नाज थी जिसे अपनी शक्तियों को हद से ज्यादा इस्तेमाल करने की बजह से गंभीर जखम आ गए और वो अंदरुनी तोर पर जखमी हो चुकी थी ऐसा कहते हुए सायरा के चेहरे पर हलकी मुस्कुराहट थी और उसकी नजरे सामने मौजूद पर च्छाई पर थी हाला कि सायरा को जलन भी हो रही थी जिसने अपने हमले के बाद अपनी नजरे बाकी बुजुग्रों की ओर की जोर बार बार विधुत यानि मेगराज पर एक वाद एक हमले का रहे थे जिनसे बचने का विध्युत को मौका तक नहीं मिल रहा था लेकिन फिर भी विध्युत बड़े अजीव ढग से बचने में काम्याब होता जा रहा था कि तभी सायरा ने अपनी कलाई को जटकते हुए हाथ को हिलाया जिसके साथ उसकी हरी अंगूठी में से कुछ शक्तियों से घिरे बीज दिखाई दिया मुझे विध्युत की मदद कर होगी बिना पोईजन सीड के ये मुकाबला कभी खत्म नहीं होगा ऐसा कहते हुए सायरा विध्युत की ओर बढ़ ही रही थी कि उसके इन कानों में अपने भाई निर्वान की आवास सुनाई दी और उसका ध्यान थोड़ी दूरी पर खड़े हरे कपड़ों में मौझूद निर्वान की ओर गया निर्वान की नजरे शक्तियों से घिरे पोईजन सीड की ओर इशारा हुए कहा कहीं तुम इन फाल्तु पोईजन सीड को विधुद को देने की तो नहीं सोच रही हो सायरा अगर ऐसा तो मुझे नहीं लगता कि इस से कोई फायदा होगा क्योंकि अब विधुद को पोईजन सीड देने से भी कोई फायदा नहीं होने बाला ऐसा कहते हुए निर्वान की आवाज गंभीर थी बही दूसरी और सायरा ने अपनी भौहें सिकोडते हुए निर्वान से गंभीर आवाज में कहा कहना क्या चाहते तुम? निर्वान सायरा के भाव गंभीर होते देख और उसकी आँखों में नाराजगी देख निर्वाण ने गंभीर आवाज में कहा मैं समझ चुका है कि तुम सिर्फ मेगराज को अपनी टोली में मिलाने के लिए ऐसा कर रही हो लेकिन तुम शायद भूल गई हो विद्युत नाज भीमा मलिका गारा का साथ नहीं छोड़ेगा सायरा उसकी शक्तियां हम सभी से जायदा सायरा निर्वाण ने ऐसा कहते हुए विदुत के हमलिस से हुए धमाके की और इशार करते हुए कहा जिस ने आसपास फैले परपल कोहरे की चादर की और इशारा करते हुए कहा जो उनकी शक्तियों को कमजोर कर रहा था निर्वाण के इशारे का मतलब समझ कर सायरा ने गंभीर आवाज में कहा वो सब तुम मुझ पर छोड़ दो निर्वाण भाई क्योंकि मैं जानती हूँ विद्युत के साथ कोई ऐसा नहीं है जो मुकाबले के दूसरे भाग से आगे जा सके वो सभी महाशक्ति है और उनकी शक्तियां इतनी ज्यादा नहीं है कि पित्र देव की समाधी के तीसरे भाग में मौझूद दस दीवारों के अंदर जा सके इसलिए मुकाबले के दूसरे भाग के आगे सिर्फ बही योध्धा जाएंगे जिनकी शक्तियां नश्वर रैंक पर है सायरा की बात सुनकर निर्वान को थोड़ा गुसा आ रहा था क्योंकि उसकी बहन को उसके मुकाबले विधुत पर ज्यादा यकीन था साथ उसे विधुत से जलन भी हो रही थी क्योंकि विध्युत आठ नश्वर रैंक के बुजर्गों से मुकाबला करने के बाद कि उसकी शक्तियां के चलते वो भी दस ताकतवर द्वारों के अंदर नहीं घुस पाया था जब उसका सामना चूंड अडेच से हुआ था और उसे मुकाबले में पीछे हटना पड़ा था लेकिन विद्युत तो उसके सामने साथ नश्वर समराट से के साथ मुकाबला कर रहा था और आठवें बुजर्ग की हालत तो विद्युत खराब कर रखी थी भही दूसरी और विद्युत ने जैसे ही बुजर्ग मोदक की दर्द से भरी चीख सुनी तो उसके चेहरे की मुस्कुराहट और बढ़ गई क्यूकि उसका हमला पहले से कहीं ज्यादा ताकतवर था जिसके साथ ही विद्युत ने मन ही मन कहा मेरे सील तयार करने की रफतार और भी ज्यादा तेज हो गई है ऐसा कहते हुए उसका ध्यान अपनी ओर आते सातों तिलिमसी बुजुर्ग के हमलों की ओर गया लेकिन विद्युत को इस वात से कोई फर्क नहीं पड़ा अगले पल विद्युत ने अपने पंक पढ़ FDD धाय ओर वो तुरंत तेज रफतार में कुछ कदम पीछे हटते हुए अपने शरीर को शक्तियों को ढखते हुए हाथ हिलाया जिसके साथ उसके शरीर से रंग बिरंगी बिजली की शक्तियां नजर आने लगी और जो छोटे छोटे रंग बिरंगी बिजली की शक्तियों के बने साप थे जिन से विधुत ने अपनी और आते हमलों को रोका और हवा में एक साथ गई धमा के हुए और विधुत कुछ कदम पीछे घिसट गया जलेकिन तभी विधुत की नजर काले आलिशान कोट पहने विधुत का मुकाबला देखते दूर खड़े तीन लोगों पर गई जिन में से एक चूंड डेच था जिसके चलते विधुत ने हलकी परेशानी के साथ मन ही मन कहा बही दूसरी और विधुत की अपनी ओर देखते देख चूंड डेच के बगल में खड़े अश्वा ने गंभीर आवाज में विधुत की ओर इशारा करते हुए कहा चूंड तुम्हें नहीं लगता कि हमारे पास इस मेगराज को खत्म करने का अच्छा मौका है ये जवान लड़का और कोई नहीं बलकि अश्वा था जिसकी आँखों में बेरहमी थी अश्वा की बात सुनकर चूंड आच ने शैतानी मुस्कुराहट के साथ कहा फिलहाल इसके साथ आए सभी लोग जखमी है और स्पाइरा कबीले के बुजर्ग के साथ मुकाबला करके इसकी शक्तियां पहले से कम हो गई है नहीं ऐसा करने की कोशिश मत करना शायद तुमने ध्यान नहीं दिया लेकिन इस वक्त दस से भी ज्यादा मेडिकल सेंटर के बुजर्ग इस मुकाबले पर नजर गड़ाए है अगर हमने विधुत पर हमला किया तो ये मेडिकल सेंटर के बुजर्ग इस मौके को हाथ से नहीं देंगे और प्राचीन दानव कबीले को मुकाबले से बाहर कर दिया जाएगा बही दूसरी और अश्वा ने जैसे ही चून के मुंग से मेडिकल लीक का जिक्र सुना एक पल के लिए आशा के चेहरे पर नाराजगी नजर आने लगी जिसके चलते अश्वा ने मन ही मन आस्मान में मौजूद बुजुगरों को कोस्ते हुए धीमी आवाज में कहा ये लकडा हर बार किसी ना किसी की मदद से बच जाता है जिसे देख चून ने एक पल सोचते हुए मुस्कुराहट के साथ कहा फिक्र मत करो मुकाबला खत्म होने का समय बहुत कम बचा है और मुझे नहीं लगता कि इसके पास पॉआजन सीड है बरना ये इतनी देर मुकाबला नहीं करता ऐसा कहते हुए चून अपनी घिन भरी नजरों से विद्युत यानी मेगराज को देख रहा था कि तभी उसे अपनी होती दिखी जिसके साथ विद्युत का ध्यान पेड के पास खड़े शक्तियों से घिरे चून और अश्वा से हुए हुए उनके की पीछे खड़े सुन हरी चमक से घिरे रहस्यमई नकाब पोश पर थी जिसे देखकर विद्युत ने मन ही मन कहा ये इनसान आखिर है कोन में इसकी शक्तियों को महसूस क्या नहीं कर पा रहा मैं आत्मिय शक्ति के आत्मस्तर पर पहुँच चुकी है कहीं इसकी आत्मिय शक्तियां मुझसे भी ज्यादा तो नहीं लेकिन विधुत ने इतना ही कहा थी कि तभी शक्तियों से बाहर हाथ अपनी ओर आता महसूस हुआ जिसे देखकर विध्युत ने अपनी नजरें उसोर करते हुए मुस्कुरा कर कहा तुम्हारी रफ्तार तो सच में तेज है लेकिन तुम मुझसे तेज नहीं हो ऐसा कहते हुए विध्युत अपनी जगह से परचाई में बदल कर गायब हो गया और विध्युत के जाते ही बहां एक परचाई आकर रुकी शक्तियों से भरा पंजे का हमला नाकाम हो गया जिसे देख उस शक्तियों के पंजे से हमला करते बुजर्ग अरहान ने नाराजगी से कहा लड़के मुझे इतना गुरूर दिखाने से कोई फाइदा नहीं क्योंकि मैं जानता हूँ तेरी अदिसे जायदा शक्तियां खत्म होने को है तुझे क्या लगता कि मुकाबले ताकत से ही जीते जा सकते हैं अगर ऐसा है तो तुझ से बड़ा बेवकूफ नहीं कोई ऐसा कहते हैं बुजर्ग अरहान के चेहरे पर नाराजगी थी जिसे देख कर विद्युत ने मुस्कुराते हुए बुजर्ग अरहान के लगतार हो रहे हमलों से बचते हुए कहा तुमने सही कहा लेकिन तब तक तुम जिन्दा नहीं रहोगे बुजर्ग अरहान ऐसा कहते हुए विधुत की आवाज में बेरहमी थी असल में तिलिस्मी मधु विधुत की छुपकर अपनी शक्तियों से मदद कर रही थी और वो पहले विध्युत को उसकी ओर आते हमलों के बारे में बता देती थी क्योंकि तिलिस्मी मधु की शक्तियां नश्वर रैंक पर थी बही दूसरी और विधुत को तेज रफतार से हर हमले बचते देख अश्व ने अपने पीछे खड़े नकाब पोश की और देखते हुए कहा ये सब तुम्हारी वजह से हुआ तुमसे पहले कहा उस लड़के को खत्म कर दो लेकिन तुम्हे तो विध्युत से बदला लेना था अब देखो क्या तुम्हें लगता है कि तुम उसे हरा सकते हो अश्वा की नाराजगी देख उस सुनहरी चमक वाले नकाब पोश ने खराश भारी आवाज में कहा तुम्हें क्या लगता कि में में इस लड़के को नहीं हरा सकता भूलो मत मेरी असली शक्तियां उस मुकाम पर जिस पर तुम सोच भी नहीं सकते अगर तुम दिन राज ट्रेनिंग करोगे तो भी साल भर कहां समय लगेगा मुझ जितना ताकतवर होने में और उस मुकाबले में ऐसा कोई नहीं जो मुझे हरा सके तुम्हारा भाई चून डाच भी मुझे नहीं हरा सकता अश्वा इसलिए मुझसे इस तरह बात करने की कोशिश मत करना क्योंकि मैं तुम से और तुम्हारे काबले से नहीं डरता और ना मुझे डरने की जरूरत है और वैसे भी अब तिलिसमी स्पाइरा कबीले के रहते विद्युत को मुकाबले जीतने का सवाल ही नहीं और जैसे ही ये लड़का मेडिकल लीक के मुकाबले से बाहर होगा मैं इसे खत्म कर दूंगा अगर उस लड़की को मुझ पर शक नहीं हुआ होたा तो मैं विद्युत को कप का खत्म कर देता हाँ मैं मानता हूँ कि मैंने विधुत को कमजोर समझने की गलती कर दी नवाब पोश की नाराजगी देख चूंड डेच अश्वा की और घूरते हुए कहा क्या तुम अपना मुह बंद नहीं रख सकते अपने भाई को चुप कर चूंड डेचने गंभीर आवाज में शक्तियों के घिरे धुंधले नवाब पोश की और देखते हुए कहा मैं जानता हूँ कि तुम किस कबीले से हो लेकिन हमारे बीच एक सौदा हुआ था अगर तुम्हें वो स्क्रॉल चाहिए तो तुम्हें विद्युत यानि मेगराज को खत्म करने में मेरी मदद करनी होगी स्पायरा कबीले का लीडर दुर्जन एक और जहां अंजान शक्तियों से धकी परचाई से छून और अश्वा बात कर रहे थे बही दूसरी और विद्धुत तेज रफ्तार मेन लाइटनिंग मूवमेंट रफ्तार का इस्तेमाल कर अपनी और आते नश्वर कबीले के बुजर्गों से बचते हुए जमीन से टकराय जखनी मुदक की और बढ़ रहा था जिसे देखकर बुजर्ग अरहान ने अपने नुकीले पंजों से विद्धुत पर हमला कर उसे रोकने की कोशिश की लेकिन विद्धुत ने बाकी हमलों से बचते हुए अपने सुनहरे भाले में शक्तियों को भर कर उन पंजों को रोकते हुए हुए कहा इस तरह तो में कभी मुकाबले को खत्म नहीं कर पाऊंगा। ऐसा कहते हुए विधुत की नजर चून और अश्वा की ओर थी। विध्युत समझ गया था कि स्पाईरा कबीला प्राचीन दानव काबिले से मिला हुआ है। जिसके चलते विधुत ने नाराजगी से अश्वा क की ओर देखते हुए मन ही मन कहा। एक वार में इस पित्रिदेव की समाधी में पहुंच जाओं उसके बाद में दोनों भाईयों को बही दफन कर दूँगा। चाहे उसके लिए मुझे ब्रह्म चक्र सील का इस्तमाल क्यों न करना पड़े। विधुत अभी सोच ही रहा था कि तब ही उसके कानों में सायरा की फिक्र भरी आवाज सुनाई दी और उसका ध्यान सायरा की ओर गया। विधुत का ध्यान अपनी ओर होते देख सायरा ने गंभीर आवाज में कहा विधुत मुकाबले का समय खत्म होने बाला ही अगर तुमने जल्द जल्द यहां से निकल की ओर थी जो विद्युत के हमले से बुरी तरह जखमी हो गया था और जैसे तैसे बच पाया था जिसके चलते उसके चेहरे पर नाराजगी थी क्योंकि अपने तिलिस्मी जानवर के रूप में आने के बावजूद विधुत के हमले उसे गंभीर तोर पर जखमी कर दिया था यहां तक कि उसके शरीर पर बना समेटल से भी मजबूत बालों के रैश बाला कवच भी कमजोर हो गया था और उसने कई दरारे नजर आने लगी थी बुजूर्ग मोदक समझ गया था कि अगर विधुत का हमला थोड़ा भी और ज्यादा ताकतवर होता तो आज बुजूर्ग मोदक जिन्दा नहीं होते लेकिन तभी बुजूर्ग मोदक ने नाराजगी के साथ विधुत की ओर घूरते हुए कहा लड़के विधुत यानी मेगराज मैं जान गया हूँ की तेरी शक्तियां कैसे बड़ी है और तुझ पर परपल कोहरे का असर क्यों नहीं हो रहा तुने बहुत बड़ी गलती कर दी अगर तु अपनी खेरियत चाहता है वो परपल आत्मिय उर्जा का मूल बीज मुझे दे दे और मैं वादा करता हूँ कि कोई तुझे कुछ नहीं कहेगा साथ ही मैं तुझे पौईजन सीड भी दे दूँगा ऐसा कहते हर बुज़ुर्ग लोमडी से भी ज्यादा शातिर मुस्कुराहट थी जिसे महसूस कर विद्युत के माथे पर परेशानी नजर आने लगी और उसने मन ही मन कहा इस बुज़ुर्ग मोदक की कैसे पता चला मैंने परपल आत्मिय को हासिल कर लिया है वही दूसरी ओर बुज़ुर्ग मोदक की आवाज सुनकर आसपास खड़े बुज़ुर्ग हैरानी से विद्युत की ओर देख रहे थे जिसके चेहरे के भाव गंभीर थे लेकिन तभी अचानक एक रंग बैगनी रंग की आत्मिय उर्जा ने विद्युत के तीन रंग के पंखों को ढख लिया और विधुत के पंख बदल कर बैंगनी रंग के होगे जिसमें दो रंग नजर आ रहे थे और उसके पंखों में से रंग बिरंगी बिजली की चमका रही थी जिसके साथ विधुत ने अपने सुनहरे भाले पर पकड़ मजबूत करते हुए कहा तुझे क्या लगता है? बुढ़े में तेरी बात सुनकर डर जाओंगा मैंने पहले ही कहा था कि मैं तुझे जिन्दा नहीं छोड़ूगा ऐसा कहते हुए विधुत रोशनी में बदल कर एक ही पल में बुजुर्ग मोदक के पास पहुँच गया बही दूसरी और विधुत की अचानक अपने सामने आते देख बुजुर्ग मोदक ने हडबढा कर पीछे जाने की कोशिश की लेकिन तब तक विधुत ने अपने बिजली की शक्तियों से भरे भाले अपने सामने तिलिस्मी जानवर में बदले बुजुर्ग मोदक के सीने पर हमला किया जिसके साथ शक्तियों से घिरा भाला बुजुर्ग मोदक की आँखों में होफ बढ़ाते हुए उसके शक्तियों के कवच को तोड़ता हुआ। जिसके साथ उन्होंने पीछे हटते हुए कहा लड़के तेरा अच्छा वक्त खत्म हुआ लीडर जाक चुके हैं। ऐसा कहते हुए साथों बुजुर्ग जोर-जोर से हसने लगे। बही दूसरी और विद्युत ने उस आवाज शक्तियों की मदद से कम करते हुए मनही मन कहा। ये आखिर ये किस तरह की शक्तियां हैं। विद्युत ने इतना कहा हूँ था कि तभी पूर्वज अगनय ने गंभीर आवाज में कहा। लड़के जल्दी जल्दी निकलो यहां से। ये किसी ततकाल वर नश्वर समराट जितने ताकतवर तिलिस्मी जानवर की शक्तियां हैं और ये उसकी आवाज का हमला है। तुम इससे नहीं जीत सकते जल्दी निकलो यहां से। पूरवज आगनय की गंभीर आवाज सुनकर विद्युत ने मन ही कहा। बुजुर्ग मोदक के शरीर से खीचते हुए। उसे कस कर लाट मारी जिसके साथ उसका भरी भरकम शरीर जमीन से जाटक राया। जिसके साथ हड्डियों और पत्थरों के तूटने की आवाज सुनाई दी। वही दूसरी और अपने एक और बुजुर्ग को विधुत यानी मेग राज को खत्म करते देख बुजुर्ग अरहान ने नाराजगी के साथ कहा। वही दूसरी और विधुत के आत्मिय शक्ति मिटाते ही असमान में मौजूद बुजुर्ग केमिस्ट भामा ने तेज रफ्तार में विधुत की और बढ़ना शुरू किया, जिनके साथ बुजुर्ग इपसा और बुजुर्ग अधीरा बाकी बुजुर्ग तेजी से उस प और सभी मेडिकल सेंटर के बुजुर्गों को पहाड़ी की और राते देख नकाब पोश ने गंभीर आवाज, मैं कहा, मैं अपना काम कर दूँगा, तुम विध्युत को मुझ पर छोड़ दो, और अपना वादा मत भूलना चून, क्योंकि मैं विध्युत यानी मेगराज नहीं हूँ, और मेरी असली शक्तियां और पहचान, तुम अच्छे से जानते हो, ऐसा कहते हुए वो नकाब पोश तेज रफ्तार में बहां से गायब हो गया, जिसे देखकर चून ने नाराजगी से कहा, अश्व जैसे ही ये विध्युत को खत्म करे, तुम किसी के जरिये मेडिकल सेंटर के बुजरगों को इसकी हकीकत बता देना, उसके बाद में भी देखता हूँ कि ये और इसका दल कैसे मेडिकल सेंटर के बुजरग से बच्चता है, उस दोरान हम उस चीज को हासिल कर लेंगे, ऐसा कहते हुए चून अश्वा के साथ तेजी से उस जगह से जाने लगा, वही दूसरी और विधुत को मुकाबला खत्म करते देख साइरा एक पल के लिए हैरान हो गई, क्योंकि उसे यकीन ही नहीं हुआ और उसे अब समझ आया कि विधुत आखिर करना क्या चाहता था, असल में विधुत ने पहले तीनों स्पाइरा कबीले के जारीर से दानव कबीले का खून हासिल करने के लिए नाज को जान से मार सकता था, और इस सब के पीछे था प्राचीन दानव कबीला, इसलिए विधुत ने पहले ही सोच लिया था, उसने तीनों बुज़ुर्गों को जान से मार कर नक्षे का इस्तिमाल किया, क्योंकि तेज रफ्तार में पहाडी पर मौझूद नाज और बाकी सभी की ओर बढ़ने लगा। क्यूंकि बुजुर्ग मोदक बुजुर्ग के साथ आसपास मौझूद परपल शक्तियों की चादरभू बिखर गई थी और नाज और बाकी सभी उसकी ओर बढ़ने लगे। बही दूसरी और विद्युत के माथे पर घबराहट देख केमिस्ट बुजुर्ग भामा ने गंभीर नजरों से बुजुर्ग अधीरा की ओर देखते हुए कहा हमें इस लड़के को बचाना होगा। बुजुर्ग अधीरा केमिस्ट। खत्म कर दिया है तो वो विद्युत को जाने नहीं देगा। बुजुर्ग अधीरा की बात सुनकर बगल में खड़े बुजुर्ग इपसा ने नाराजगी के साथ कहा। ये लड़का हमेशा मुश्किल खड़ी कर देता है। अब इसने परपल आत्मी उर्जा को चुरा लि वही दूसरी और विद्युत इससे पहले नाज और बाकी सभी के पास पहुँचता कि तभी उसे अचानक अपने सीने की और बढ़ते शक्तियों से धुंदलाहट से घिरा हाथ नजर आया। जिसके साथ ही विद्युत की आँखों में खोफ नजर आने लगा। क्यूकि वो हाथ ही करीब 10 फुट बढ़ा था जो विद्युत को पकड़ने ही बाला था कि तभी उस हाथ से एक तलवार टकराई और एक परचाई ने विद्युत को सीने पर हाथ मार कर पीछे कर दिया। बही दूसरी और विद्युत इससे पहले कुछ समझता कि तभी उसका शरीर घिसटे हुए 30 फुट पीछे हो गया। लेकिन विद्युत की नजर तो सिर्फ उस हाथ और बड़ी शक्तियों की तलवार के टकराने से हुए धमाके पर थी, जिसके कारण पहाड़ी पर एक दरार पड़ गई थी, और उसने अंधेरा नजर आ रहा था। और तभी विद्युत की और एक भयानक आवाज सुनाई दी, जो उसके सामने मौझूद धने परपल कोहरे से आई थी, जिसके अंदर विद्युत महसूस कर पा रहा था कि ये खतरनाक शक्ति उस कोहरे के अंदर थी, जिसमें से एक दो दो नुकीले पंजे बाहर आये, तो एक दो बड़े दांत के साथ दस आँखों बाला एक बड़ा सिर बाहर आया, जिसके मूँ से दो दांत बाहर आ रहे थे, हैरानी की बात थी कि उस सिर के उपरी हिस्से पर काले के बजाए बैंगनी रंग के क्रिस्टल मौझूद थे, जिन्हें विद्युत ने महसूस कर मन ह मन के है, कही ये परपल आत्मिय उर्जा तो नहीं, लेकिन विद्युत महसूस कर पा रहा था कि वो परपल आत्मिय उर्जा विद्युत की उर्जा से अलग थी, जिसे देख कार विद्युत ने मन ही मन कहा, कही ये उर्जा पॉयजन सीड को रिफाइन करके तैयार की उर्ज तो नहीं ऐसा सोचते हुए विध्युत ने मन ही मन कहा मुझे उस जगह से सभी पॉईजन सीड ले लेने चाहिए थे लेकिन विध्युत ने इतना ही कहा था कि तभी तिलिस्मी मधू ने नाराजगी से कहा तुम कितने लालची हो खैर छोड़ो तुम्हारी जानकारी के लिए बता दूं उन सीड के बजाए अगर तुम अपनी जान की फिक्र करो तो अच्छा है क्योंकि तुम्हारे सामने कोई स्पायरा कबीले का बुजर्ग नहीं बलकि उसका लीडर है जिसकी शक्तियां में भी महसूस नहीं कर पा रही लिकिन मैं इतना कह सकती हूँ कि ये एक वाले नश्वर समराट से कही ज्यादा ताकतवर है तिलिस्मी मधू की बात सुनकर विद्युत ने अपनी घबराहट को काबू करते हुए कहा तुम उसकी फिक्र मत करो आज मुझे कोई नहीं रोक सकता ऐसा कहते हुए विधुत की नजर उस धुंदलाहट से घिरी जगह प एक सफीद शक्तियों से बनी तलवार थी जिसे पकड़े वो अधेड उम्र का इंसान ने काला कोट पहना हुआ था तब ही उस अधेड उम्र के इंसान ने अपने समाने मौझूद भयानक सिर और पंजों के सहारे बाहर आते तिलिस्मी जानवर को देखते हुए मुस्कुरा स्पाइरा कबीले के लीडर दुर्जन तुम्हें नहीं लगता कि मेडिकल लीक के मुकाबले के लिए तुम्हारी शक्तियां कुछ ज्यादा नहीं है ये जवान पीडी का मुकाबला है इसलिए चुप-चुप पीछे हट जाओ उस आवाज को सुनकर विधुत और बहा है ऐसा कहते हुए विध्युत के चहरे पर खुशी थी बही दूसरी और बुजर्ग हेमराज को अचानक वहां देखकर सभी मेडिकल सेंटर के बुजर्ग उनके अगल बगल आकर खड़े हो गए और उनके चहरे पर अब तक जो घवराहट पे फिक्र थी वो गुरूर में ब तलवार थी जिस पर कुछ अजीव ओ गरीब दरारें मौजूद थी और देखने में वो तलवार कम एक लकड़ी का टुकड़ा लग रही थी लिकिन जैसे ही विध्युत ने उस तलवार पर गौर किया तो वो एक पल के लिए हैरान हो गया क्योंकि उस तलवार पर असल में दरार नहीं बलकि नसों की तरह थी जो समाने मौजूद भयानक बुजूर्ग की हाथ से जुड़ी हुई थी जिसने भारी आवाज में कहा मुझे कोई शोक नहीं है तुम्हारे इस बहियत मुकाबले की लीग में शामिल होने का इसलिए मेरी इस जहरीली पहाड़ी से दफा हो जाओ मेघराज और इस लड़के को मुझे दे दो बरना लीडर दुर्जन इससे आगे कुछ कहता कि तभी हेम राज ने अपनी तलवार पकड मजबूत करते हुए कहा बरना तुम्हें जो करना है करो लेकिन इस लड़के को क्या में मेडिकल लीग में भाग लेन किया है इसलिए बहतर होगा कि तुम इस बात को भूल जाओ बुजर्ग हेम राज की बात सुनकर लीडर दुर्जन के शरीर से आत्मिय उर्जा बाहर आने लगी जिसके साथ ही असपास मोजुद नश्वर रैंक के योधाओं को भी परपल शक्तियों का दबाव महसूस होने लगा बही दूसरी और विद्युत को तो इस वात पर कोई फर्क ही नहीं पड़ रहा था इसलिए उनने दर्द से लाल होते नाजोर बाकी सभी के चेहरे को देख कर अपनी आत्मिय उर्जा से उन सभी को धक लिया क्या होगा जब विधुत सामना होगा स्पायरा काबिले के लीडर से कौन है वो नकाब पोश जिसने विद्युत को जान से मारना चाहता था जैसे ही आस पास खड़े लोगों की नजर रखवाला टोली के बुजुर्ग हेमराज और तिलिस्मी जानवर के स्पायरा कबीले के लीडर के शरीर से निकलती शक्तियों को देखा तो सभी की आँखों में होफ नजर आने लगा हेमराज की बात सुनकर लीडर दुर्जन ने अपने हाथ की उंगली को आगे करते हुए अपना शक्तियों से भरा हाथ दिखाते हुए कहा बुजर्ग हेमराज क्या तुम्हें सच में लगता है कि तुम मुझे हराप आओगे में बहुत जल्द सुप्रीम बनने बाला हूँ और तुम जानते हो अगर तुम्हारी ये रखवाला टोली बार-बार मेरे रास्ते में आती रही तो ये मत समझना कि तुम अगर मेडिकल सेंटर का हिस्सा हो तो मेरा कबीला कुछ नहीं करेगा एक वार में सुप्रीम बन गया तो मेरे कबीले की शक्तियां इतनी बढ़ जाएंगी तुम्हारी टोली के बुजर्ग भी मेरा सामना नहीं कर पाएंगे इसलिए हमारे बीच हुए सौदे को को तोड़ने की कोशिश मत करो बुजर्ग है मेराज देखो मुझे सिर्फ इस लड़के विधुत यानि मेगराज और इसके साथ आए जवान पीड़ी के लड़कों से मतलब है अगर तुम मुझे इन्हें सोप देते हो तो तुम और बा लेकिन उसके साथ खड़े भीमानाज, मलिका और गारा के साथ बाकी सभी की आँखों में परेशानी नजर आ रही थी कि तभी उन सभी को बुजर्ग हेमराज की आवाज सुनाई दी अच्छा फिर तो भूल जाओ क्योंकि इतने वक्त से मैंने भी नहीं देखा कि मेरी शक् देख कर मैं भी सोच रहा हूँ कि पुराने हिसाब पूरे कर लिये जाए ऐसा कहते हुए विद्युत महसूस कर पा रहा था कि बुजर्ग हेमराज ने अपने शरीर से सफेद शक्तियों को बाहर निकाल कर आसपास पूरे इलाके को ढख दिया था जिसकी बजह से महाशक्ति रेंक के जवान पीड़ी के योध्धाओं को अपने शरीर पर शक्तियों के कवच तयार करने पड़ गए थे क्यूकि बुजर्ग हेमराज की शक्तियों के खीचाव के चलते उनकी शक्तियां कापने लग गई थी कि तभी बुजर्ग हेमराज ने बिना मुड़े कहा बुज पास छुपे सौ से भी अधिक शक्तियों से छुपे हुए इंसान तेज रफ्तार में बाहर आने लगे जिसके साथ चारो खाकी कोट पहने योध्धा नजर आने लगे जिन्हें देखकर विद्युत ने हैरानी के साथ कहा इतने सारे महाशक्ति योध्धा यही छुपे थे ऐसा कहते हुए विधुत उन ताकतवर योध्धाओं को देख रहा था जिनके सीने पर क्रॉस का बैज था और इन सभी ने अपने हाथों में शक्तियों से बनी तलवारें पकड़ी हुई थी विधुत की हैरानी देखकर सायरा ने गंभीर आवाज में कहा विधुत यानी मेगराज यहां एक बड़ा मुकाबला होने बाला है इसलिए हमें यहां से चलना होगा और इतना हैरान होना की जरूरत नहीं है ये रखवाला टोली की खास टुकडियों में से एक तीसरी सबसे ताकतवर सफेदा टोली है जो आमतोर मुकाबले के वक्त ही सामने आती है विधुत इस टोली में सिर्फ महाशक्ती रेंग पहले पड़ाव से लेकर चौथे पड़ाव तक के योध्धा शामिल किये जाते हैं जिन्हें शक्तियों को छुपाने की खास ट्रैनिंग दी जाती है और साथ ही उन्हें रहस्यमय तकनीक दी जाती जिसकी मदद से योध्धा उसे सिख कर अपनी शक्तियों को इस तरफ छुपा सकता है जैसे उसके पास शक्तियां ही नहों ऐसा कहते सायरा की आँखों में जलन थी क्योंकि सच तो यही था कि सातों कबीलों में से एक नहोने के बावजूद मेडिकल सेंटर के पास योध्धाओं की कोई कमी नहीं है लेकिन विद्युत सायरा की बात पर हैरान होने के बजाए मन ही मन कहा अगर मेडिकल सेंटर की ताकत इतनी ज्यादा है तो प्राचीन दानव कबीले की शक्तियां तो उससे भी जाइदा होगी मुझ खेड उम्र के इनसानों की और अपनी नजरें की बही दूसरी और अपने सामने सौ ताकतवर योध्धाओं को देखकर लीडर दुरजन ने नाराजगी के साथ बुजुर्ग हेमराज की और देखते हुए कहा ये मत समझना कि मैं आज तुमसे डर गया हूँ बुजुर्ग ह हेमराज हम जल्द ही मिलेगे और इस मुकाबले का फेसला करेंगे ऐसा कहते हुए बुजुर्ग हेमराज ने अपनी परपल शक्तियों को बापिस लेते हुए वापस जाने लगा जिसके साथ आसपास का पूरा इलाका शक्तियों खीच कर लीडर दुरजन के अंदर जाने ल आसपास मुकाबले के कारण हुए पहाडी के आसपास के इलाके को देख कर अपनी नजरे विधुत की ओर की ओर गंभीर आवाज में कहा मुकाबले में जितने वाले योद्धा मेडिकल सेंटर में जाकर अपने पॉईजन सीड जमा करके अपना टोकन हासिल कर सकते हैं ताकि कि वो अगले मुकाबले में जा सके पॉईजन सीड के नाम सुनते ही नाज के चहरे पर हल्की परेशानी नजर आने लगी और वो भीमा मलिका और गारा की ओर देखने लगी हालाकि उसकी नजर विध्युत की ओर भी गई लेकिन विध्युत के चहरे पर दिखती परेशानी देखकर, नाज को लगा कि शायद विधुत ने पौईजन सीड हासिल करने में नाकाम हो गया था। लेकिन नाज को क्या पता था। विध्युत ने पौईजन सीड नहीं, बलकि विक्षनारी, पौईजन सीड का पूरा ट्री की शक्तियों को ट्रेन करकर के हासिल कर किया था। लेकिन विधुत अब भी अपने खयालों में गुम ही था कि तभी सायरा ने विधुत की ओर एक छोटा सा बक्सा भेजते हुए कहा, ये प्वाइजन सीड है जो मैंने तुम्हारी मदद से हसिल किये है, अचानक सायरा की बात सुनकर और अपनी ओर आते हरे बक्से को देख, व कि उस बॉक्स को नास की ओर देते कहा, सभी को प्वाइजन सीड दे दो, ऐसा कहते हुए विधुत की आवाज गंभीर थी, भही दूसरी और विधुत की बात सुनकर गारा विभु मलिका सभी के सफेद पड़े चेहरों पर मुस्कुराहट नजर आने लगी थी, और सभी त धिक घना होता जा रहा था, जिसे देखकर विधुत ने मन ही मन कहा, इस पहाड़ी की कुदरती शक्तियां बहुत ज्यादा है, अगर मुझे मुझे मौका मिला, तो मैं एक वार उस जगह पर जाकर देखूंगा, असल में विधुत ने जैसे ही अपनी आत्मिय शक्ति का वि क्योंकि इस तरह की अजीव शक्तियों का इस तरह से बढ़ना बहुत रहस्यमई था, लेकिन फिलहाल के लिए विधुत खुश था, क्योंकि अब उसे यकीन था कि वो चून की शक्तियों का सामना कर सकता था, विधुत अभी सोच ही रहा था, कि तभी उसकी नजर एक काले क कोट पहने बुजुर्ग की ओर हुई, जो उसे ही देख रहे थे, और तभी विधुत को उस काले कोट पहने बुजुर्ग की आवाज सुनाई दी, जो कोई ओर नहीं, बलकि केमिस्ट बुजुर्ग भामा थे, जिन्होंने शक्तियों की मदद से बात करते हुए विधुत से कहा, तुम खुशनसीब हो लड़के की तुम उस विक्षणी पौईजन रूट में पैदा हुई आत्मिय शक्ति उर्जा को हासिल कर पाए, और इसलिए तुम्हारे हमलों को महसूस करने की काबिलियत कही ज्यादा बढ़ गई, लेकिन तुम्हें थोड़ा संभल कर रहना हो अब जो लीडर दुरजन को तुमने नाराज कर दिया है, तो वो मेडिकल लीग को खत्म होने का इंतजार करेगा। समझ गए कि विधुत मेडिकल सेंटर का मेंबर बनने के लिए तयार है, इसी तरह खुले आसमान में 20 चील एक साथ तेज रफ्तार में उड़ते हुए मेडिकल सीटी की ओर बढ़ने लगे, जहां उन्हें अगले मुकाबले के नियम बताये जाने थे, वही दूसरी ओर वो सीधा मुकाबले के मैदान में जाकर जमीन की ओर बढ़ने लगे, लिकिन जैसे ही चील पर बैठे योधाओं को मैदान में मौजूद लोगों ने देखा, तो वो जोर जोर से चिलाने लगे, जिनकी नजरे अपने सामने मौजूद चिल से परचाई में बदल कर उतरते जव जवान योधाओं पर थी, लिकिन विधुत की नजर तो सिर्फ उन योधाओं पर थी, जो सबसे आगे खड़े थे, ये और कोई नहीं, सातों प्राचीन कबीले के जवान पीड़ी के काबिल योधा थे, जिन में से एक सायरा भी थी, उस बड़े मैदान में 200 योधाओं मौ जूद बुजर्ग हेम राज पर थी, जिन्होंने बुजर्ग इपसा को मुकाबले का दूसरा भाग शुरू करने का कहा, बही दूसरी और बुजर्ग इपसा, जो कि सभी बुजर्गों की सहमी के साथ आगे आते हुए गंभीर आवाज में बोले, मेडिकल सिटी के मुकाबले में बचे हुए योधाओं पहले, रैंक पर हैपराचीन दानव कबीले से चूनाई सा, कहते हुए बुजर्ग इपसा के चेहरे पर हलकी नाराजगी थी, लेकिन उनके समाने मंच पर आगे आते, चून के चेहरे पर गुरूर भरी थी, जिसने एक नजर मुकाबला देखने आए, लोगों की ओर देखा, लेकिन हैरानी की बात थी कि सभी के चेहरे पर खामोशी थी, और उसने अपनी नजरे भीड में खड़े मेगराज की ओर की, लेकिन मेगराज के चेहरे पर दिख रही मुस्कुराहट को देखकर, चून और ने गुरुर के साथ अपनी नजरे मच की ओर करते हुए कहा, मैंने पहले भी कहा था, जहरीली गाटी में ऐसा कोई नहीं नहीं जो मेरा सामना कर सके, ऐसा कहते हुए वो मंच पर खड़ा होकर मुस्कुराने लगा, बही दूसरी ओर मंच पर मुस्कुराते चून को भीमा ने नाराजगी के साथ कहा, विधुत की ओर देखा, जो अब भी मुस्कुरा रहा था, लेकिन भीमा को समझ नहीं आ रहा था कि विध्युत आखिर मुस्कुरा क्यों रहा था, लेकिन तभी विध्युत ने भीमा की ओर देखते हुए कहा, भीमा, तुम्हें इतना पर अबला आसान नहीं होगा और हम सब एक दूसरे की मदद भी नहीं कर पाएंगे। विधुत ने इतना कहा था कि तभी मलिका ने नाराजगी के साथ मंच की ओर देखते हुए कहा। पालिक उनमें से बहुत से लोग मेगराज की ओर देख रहे थे जिनके छेड की तभी रैंक के योध्धा सामने आया जिसे देख विधुत की आँखों में नाराजगी नजर आने लगी। क्यूकि वो इंसान और कोई नहीं बाकी वोदा था जिसने शुरुवात में विधुत और उसके साथियों के साथ टीम बनाई थी। लेकिन तभी विधुत के चेहरे की नाराजगी हैरानी में बदल गई। क्यूकि उसे मंच पर वोदा की धीमी आवाज सुनाई दी। जो नाराजगी के साथ चून और अश्वा से बात कर रहा था। विधुत ने अपनी आत्मि सुरत नजरे नाज़ पर गड़ाए हुए था मुस्कुराहट के साथ बोला यार ये लड़की कितनी खूसबुरत है ऐसा कहते हुए वोदा की ओर थी। लेकिन तभी वोदा की नजर विधुत पर पड़ी जो घूर कर वोदा की ओर ही देख रहा था। जिसके साथ वोदा न इतना कहा था कि तभी उसकी नजर बगल में खड़ी नाज़ पर गई जिसने अपनी आत्मिये शक्तियों की मदद से सारी बात सुन ली थी। जिसके चलते वोदा ने अपनी नजरे दूसरी ओर कर ली। तभी वोदा के कानों में अश्वा की आवाज सुनाई दी। उस लड वोदा ने अपनी नजरे लंबे अश्वा की ओर करते हुए कहा अपना मूह कर ले लड़के अश्वा बरना तेरा भाई और तुम दोनों मिलकर भी मेरा कुछ बिगाड़ पाएगो ऐसा कहते हुए वोदा मंच से तेज रफ्तार में परच्छाई में बदल कर गायब हो गया बही दूसरी और वोदा की बात सुनकर चून डिच ने नाराजगी से वोदा की देखते हुए हुए कुछ कहने ही बाला था कि तभी चून ने अश्वा को रोकते हुए मंच से नीचे जाती हुए कहा उस बोने की शक्तियां काफी अजीव है जब मुकाबले में ये लोग सा चीन दानव कबीले के बाकी जवान पीड़ी के योध्धा सामने आए लेकिन उन में से सायरा नहीं थी तभी बुजर्ग इपसा ने मैदान में बढ़ते शोर को शांत करते हुए भारी आवाज में कहा मुकाबले का दूसरा भाग दो दिन बाद शुरू होगा ओ सिर्फ सौ योध्धाओं को ही आगे जाने का मौका मिलेगा बाकी बचे योध्धा पहले की तरह अपना टोकन टोकन काउंटर से हासिल कर सकते हैं इसी के साथ मुकाबले का पहला पढ़ाव खत्म हुआ ऐसा कहते हुए बुजर्ग इपसा मंच की और जाने लगे भाई दूसरी और जिद्धुत टोकन काउंटर की ओर जाने लगा जिसके साथ उसने मन ही मन कहा इस वोदा की शक्तियां सच मेला जवाब हैं